इस जगत में प्रभाव अपने कर्मों के अनुसार और सामूहिक कर्मों के अनुसार प्राप्त होते हैं। कुछ कर्म फल हमारे व्यक्तिगत कर्मों का परिणाम है और कुछ सामूहिक कर्मों का। व्यक्तिगत मन का भी प्रभाव और सामूहिक मन का भी प्रभाव होता है। जिस नाव में बैठे हो उस नाव में बाकियों से भिन्न नहीं हो, उनका भी प्रभाव पड़ता है। पर कुछ भी हो, व्यक्तिगत कर्म फल हो या सामूहिक कर्म का प्रभाव हो, जीव अपने गहरे अंतर मन, तुम जीवात्मा के निकट मान लो उसे, गहरे अंतर मन में अगर एक आधार पकड़ के रहे, जैसे इष्ट का नाम, मंत्र का जाप अनवरत चलता रहे, तो ये भव सागर सहजता से पार हो जाता है। जो परिणाम आने हैं वो तो आएंगे, क्योंकि वो उन कर्मों का प्रभाव है जिनके परिणाम कई अकाट्य भी होते हैं। वो उन कर्मों का प्रभाव है जो सामूहिक मन ने कभी प्रचलन बना करके किए और भोगना भी है। पर कुछ भी हो, कैसा भी क्यों ना हो, एक साधक में एक मंत्र, एक इष्ट का नाम अगर उसके अस्तित्व की डोर में, अस्तित्व की डोर कौन है? सांसें। अस्तित्व की डोर, इस शरीर की स्थूल में जो डोर है वो श्वास है, सांसें। अस्तित्व की डोर में अगर वो मंत्र या वो नाम चलता है तो सागर पार हो जाता है।
मैंने पूर्व में भी उल्लेख किया, विज्ञान कोई पहली बार इतनी प्रगति नहीं कर रहा और अभी तो आने वाले समय में पता नहीं और कितनी प्रगति होती ही चली जाएगी, और वो भी कोई पहली बार नहीं होने वाली। अनेकों बार काल के गर्भ में स्थूल जगत की प्रगति होती ही रही, जो अंतोतगत्वा धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ती गई, वो स्थूल से संकल्प जगत की प्रगति के रूप में बन गई। <clears throat> सूक्ष्म विज्ञान और सूक्ष्म हो गया, पर नहीं बदले तो कुछ सिद्धांत नहीं बदल सकते। कर्म फल और पुनर्जन्म, और पुनर्जन्म से मुक्ति मोक्ष, ये नहीं बदल सकते। मनुष्य भले ही गले में माला पहन के आकाश में चला जाए, अभी तो वायुयान चाहिए ना, हेलीकॉप्टर प्लेन चाहिए, मैं कहता हूँ माला पहन के छोटी सी, इतना विज्ञान विकसित हो जाए तो भी ये सिद्धांत बदलेंगे? <clears throat> नहीं बदलेंगे। इसलिए एक इष्ट का मंत्र, इष्ट मंत्र कहो, <clears throat> इष्ट मंत्र से तात्पर्य है कोई ऐसा मंत्र जो तुम्हारे गहरे अस्तित्व में गुथा हुआ। समय आने पर हम अलग-अलग मंत्रों का प्रयोग करते हैं। गायत्री में भी 24 गायत्रियाँ हैं, पर मूल तो एक ही चलता है ना, जो हर समय हर समय हर समय चलता रहे, चलता है। विपत्ति में, आनंद में, भोग में वो मंत्र जाए ही नहीं कहीं। आपने क्या कह दिया? आपने तो भोग कह दिया। मैंने वो कहा जो मेरा अनुभव है, चाहे किसी अवस्था में भी क्यों ना हो, वो नहीं जाए, क्योंकि वो जीवात्मा की डोर है। भोग कौन करेगा? शरीर और मन करते हैं ना, अलग-अलग प्रकार के भोग होते हैं। कौन करता है? शरीर और मन। पर जीवात्मा की डोर नहीं छूटनी चाहिए किसी भी अवस्था में। सब ये पवित्र अवस्था या अपवित्र अवस्था, ये पवित्र और अपवित्र अवस्थाएँ किसकी? शरीर और मन की। जीवात्मा के स्तर पर चले जाओ तो वहाँ तो केवल पवित्रता है आत्मा के स्तर पर। मैंने अपना अनुभव कहा है। अमुक ने ये कहा, तमुक ने ये लिखा, लिखा होगा, कहा भी होगा, मान लेता हूँ, पर मैंने वो कहा जो अनुभव है। बेटा, लिखने में और कहने में बहुत कुछ होता है, पर जब तक अनुभव में नहीं आए ना, तब तक सत्य की प्राण प्रतिष्ठा नहीं माननी चाहिए। डरना छोड़ो और जीवन की इस डोर को पकड़ करके और जीना ही शुरू कर दो। सत्य तो यह है कि ब्रह्म मुहूर्त में मैं बोल रहा हूं और जितने साधक वो पहले से ही करते हैं, आपके बहाने और भी सुन लेंगे। हैं? आप देखो कितना बड़ा काम कर रहे हो, एक बहाना बन करके कईयों को और को भी प्रकाश देने का माध्यम हो। हम्म, ठीक है। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।